नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं बिहार की अब तक की बड़ी खबरों को। मुख्यमंत्री Nitish kumar ने प्रदेशवासियों को दी Diwali की शुभकामनाएं। मुख्यमंत्री Nitish kumar ने प्रदेशवासियों को Diwali की हार्दिक शुभकामनाएं दी है, जिसके तहत उन्होंने ट्वीट करके लिखा कि Prakash Parv Diwali के अवसर पर सभी को हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। Diwali अंधकार पर प्रकाश, अज्ञान और ज्ञान और बुराई पर अच्छाई की विजय का प्रतीक है। इसके साथ ही अपने शुभकामना संदेश में उन्होंने कहा कि दीपों का यह महापर्व प्रदेश में प्रेम और सद्भाव के साथ ही लोगों के जीवन में सुख, शांति और समृद्धि लाए। इतना ही नहीं, उन्होंने यह भी कहा कि हमारी संस्कृति और भारतीय मनीषा अस्तो मा सदगम्य तमसो मा ज्योतिर्गम्य के उत्सव संकल्प का संदेश देती है। बिहार विधान परिषद की सात सीटों के नतीजों की हुई घोषणा। बिहार विधान परिषद की आठ में से सात सीटों के चुनावी नतीजों की घोषणा कर दी गई है और सभी निवर्तमान सदस्य अपने अपनी सीट बचाने में कामयाब रहे हैं। बिहार के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी एच आर श्रीनिवास ने इस बात की जानकारी दी है और बताया है कि पटना, तिरहुत, दरभंगा और कोसी स्नातक निर्वाचन क्षेत्र और पटना, तिरहुत, दरभंगा और सारण शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र के लिए 22 अक्टूबर को मतदान हुआ था। वहीं मतों की गिनती बीते दिन से करवाई गई थी। मतगणना के बाद पटना स्नातक क्षेत्र से जनता दल यूनाइटेड के नीरज कुमार, तिरहुत से देवेश चंद्र ठाकुर और कोसी से भारतीय जनता पार्टी के एन के यादव निर्वाचित घोषित किए गए हैं। इसके साथ ही शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र में दरभंगा से कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन झा, सारण से भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के केदारनाथ पांडे, तिरहुत से संजय कुमार सिंह और पटना से भाजपा के नवल किशोर यादव निर्वाचित हुए हैं। सभी ने अपनी सीट पर कब्जा बरकरार रखा है। शिक्षक नियोजन को लेकर सरकार ने जारी किया अपना आदेश। शिक्षक नियोजन को लेकर सरकार ने बड़ा आदेश जारी किया है, जिसके तहत शिक्षा विभाग ने सभी नियोजन इकाइयों को शिक्षक अभ्यर्थियों की मेधा सूची जिले की वेबसाइट पर अपलोड करने का निर्देश दिया है। इसके साथ ही निर्देशक प्राथमिक शिक्षा डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को पत्र जारी कर दिया है। पत्र में साफ तौर पर कहा गया है कि पटना हाईकोर्ट ने वर्ग एक से लेकर पांच तक के अभ्यर्थियों की मेधा सूची में डीएलएड और बीएड योग्यताधारी अभ्यर्थियों को एक साथ सम्मिलित करते हुए मेधा सूची तैयार करने एवं नियुक्ति की कार्रवाई करने का आदेश दिया है। अदालत के आदेश के अनुपालन में सभी नियोजन इकाइयों को निर्देश दिया गया है कि संबंधित सभी नियोजन इकाई वर्ग एक से लेकर पांच तक के अभ्यर्थियों के संयुक्त रूप से तैयार किए गए मेधा सूची को अट्ठाईस नवंबर दो हज़ार बीस तक संबंधित जिला के वेबसाइट पर अपलोड किया जाए। इसके साथ ही पांच दिसंबर दो हज़ार बीस तक ऑनलाइन आपत्ति प्राप्त किया जाए। वहीं नौ दिसंबर दो हज़ार बीस तक एनआईसी की वेबसाइट पर अपलोड किया जाए। बिहार में अगले पांच दिनों तक मौसम रहेगा शुष्क। बिहार में पिछले कई दिनों से मौसम पूरी तरीके से शुष्क देखने को मिला, जिसके बाद दिन और रात के तापमान में थोड़ी उतार चढ़ाव देखने को मिल रही है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो अगले चौबीस घंटे के दौरान मौसम शुष्क बना रहेगा। मौसम वैज्ञानिक अमित सिन्हा का कहना है कि मौसम में बहने वाली हवा की दिशा पश्चिम और उत्तर पश्चिमी दिशा में बनी हुई है, जिसके चलते अधिकतम और न्यूनतम तापमान में उतार चढ़ाव का दौर लगातार जारी है। जिसके बाद राज्य के चौदह शहरों की सूची में सर्वाधिक अधिकतम तापमान तैंतीस दशमलव पांच डिग्री सेंटीग्रेड सुपौल में और सबसे कम न्यूनतम तापमान तेरह दशमलव डिग्री दर्ज किया गया है। मौसम वैज्ञानिक की माने तो अगले पाँच दिनों तक किसी बदलाव की संभावना नहीं है। यूपी बिहार को जोड़ने वाली गाजीपुर के हमीद सेतु का मरम्मत कार्य हुआ पूरा। यूपी को बिहार से जोड़ने वाले गाजीपुर के हमीद सेतु के क्षतिग्रस्त जॉइंट्स के प्लेटनेस बेयरिंग की मरम्मत का काम सफलतापूर्वक पूरा कर लिया गया है, जिसके बाद पुल पर फिलहाल बाइक को आने जाने की अनुमति दी गई है। ओवरलोड वाहनों को रोकने के लिए कई तैयारियां की जा रही है। 10-10 फीट के लोहे के हाइट गेज बैरियर भी लगाए जा चुके हैं। जिला अधिकारी एमपी सिंह ने इस बाबत बताया है कि सेतु पर ओवरलोड वाहनों का आवागमन रोकने के लिए कठोर कदम उठाए गए हैं। पुल के दोनों तरफ हाइट गेज बैरियर लगाने का काम किया गया है। बिहार में बंगाल की तरह लोकल ट्रेन का परिचालन होगा शुरू। बिहार दैनिक यात्री संघ ने लोकल ट्रेन की संख्या बढ़ाने की मांग की है, जिसके तहत दैनिक यात्रियों की परेशानी खत्म होने वाली है। संघ ने कहा है कि जिस तरह रेलवे मंत्रालय के आदेशानुसार पश्चिम बंगाल में लोकल ट्रेन सुबह आठ बजे से ग्यारह बजे तक और शाम साढ़े चार बजे से साढ़े आठ बजे तक चलाई जाती है, उसी तरह राज्य में भी लोकल ट्रेनों का परिचालन सुबह आठ से ग्यारह बजे तक और शाम साढ़े चार से साढ़े आठ बजे तक करवाया जाए। संघ के महासचिव नंदकिशोर प्रसाद ने इस बात की जानकारी दी है और कहा है कि सवारी गाड़ियों की कमी से निजी कर्मचारी, मजदूर, सब्जी, दूध बेचने वाले यात्रियों और मरीजों, महिलाओं और दैनिक यात्रियों को काफी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। मिली जानकारी के अनुसार अध्यक्ष वीरेंद्र शर्मा, मुख्य संरक्षक मंजुल कुमार दास, के बी रॉय, महेंद्र प्रसाद और अन्य लोगों की उपस्थिति में उक्त फैसला सुनाया गया है। भागलपुर के अजीत शर्मा बने कांग्रेस विधायक दल के नेता। राजद के बाद अब कांग्रेस ने भी अपने विधायक दल के नेता के नाम की घोषणा कर दी है, जिसके तहत कांग्रेस आला कमान के निर्णय के बाद छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल एवं स्क्रीनिंग कमेटी के चेयरमैन अविनाश पांडे ने कांग्रेस विधायक दल के नेता पद के लिए भागलपुर से विधायक अजीत शर्मा के नाम की घोषणा कर दी है। इसके साथ ही मोहम्मद आफाक आलम को विधायक दल के उपनेता, राजेश कुमार राम को मुख्य सचेतक, छत्रपति यादव को उप सचेतक और प्रतिमा कुमारी दास को उप सचेतक, विधायक आनंद शंकर विधायक दल के कोषाध्यक्ष मनोनीत किए गए हैं। अजीत शर्मा ने विशेष बातचीत में कहा है कि कांग्रेस सदन में जनता की आवाज बनेगी, विपक्ष की भूमिका पूरी तरह से निभाई जाएगी और जनहित के कार्यों को पूरा करने के लिए आवाज उठाई जाएगी। कांग्रेस की प्राथमिकता में शिक्षा, नौकरी और अन्य मुद्दे होंगे, जिससे आमजन का सीधा सरोकार होगा। भाजपा ने कई राज्यों में प्रभारी और सह प्रभारी को किया नियुक्त। बिहार विधानसभा चुनाव परिणाम आने के बाद भाजपा अपने संगठनात्मक ढांचे को मजबूत करने की कोशिश में जुट गई है। इसी क्रम में भाजपा ने मजबूती देने के लिए कई राज्यों में प्रभारी और सह प्रभारी को नियुक्त कर दिया है। बिहार में भूपेंद्र यादव प्रभारी और हरीश द्विवेदी और अनुपम हजारा को सह प्रभारी बनाया गया है। इसके साथ ही सबसे बड़े प्रदेश उत्तर प्रदेश के प्रभारी की कमान राधा मोहन सिंह को सौंप दी गई है, जिनकी सहायता के लिए तीन सह प्रभारी भी नियुक्त किए गए हैं। इसी तरह मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में भी दो दो प्रभारी नियुक्त कर दिए गए हैं। इस तरह पार्टी ने सात मोर्चों के प्रभारी की नियुक्ति कर दी है। भाजपा के महासचिव और कार्यालय प्रभारी अरुण सिंह ने एक बयान में बताया है कि पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने संगठन को और मजबूत करने के लिए प्रभारी और सह प्रभारी नियुक्त किए हैं। चुनाव में हारे प्रत्याशियों का सीएम Nitish kumar ने बढ़ाया हौसला। मुख्यमंत्री Nitish kumar ने शुक्रवार की शाम अपने दल के हारे तीन दर्जन प्रत्याशियों से मुलाकात की, जहां उन्होंने उनकी हार की वजह जानने की कोशिश की, साथ ही उनका हौसला भी बढ़ाया, क्योंकि इनमें से कई ऐसे थे जो पिछले तीन चार चुनाव से लगातार जीत रहे थे पर अब की चुनाव हार गए थे। कुमार ने सबकी बात सुनी। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि घबराने की बात नहीं है, नई ऊर्जा के साथ फिर से लगना है। राजनीति में हार जीत लगी रहती है, सब लोग नए सिरे से काम कीजिए। ज्यादातर हारे हुए प्रत्याशियों ने अपनी हार की वजह लोजपा को बताया है। आपको बता दें, जदयू दफ्तर पहुंचे मुख्यमंत्री Nitish kumar ने प्रत्याशियों से वन टू वन बात की। इस दौरान उनके साथ पार्टी मुख्यालय स्थित कर्पूरी सभागार में आरसीपी सिंह, विजय कुमार चौधरी, अशोक चौधरी, संजय झा, अली अशरफ फातमी, नीरज कुमार समेत कई नेता मौजूद रहे, जिसके तहत जदयू नेताओं ने मौके पर खुलकर अपनी हार का कारण बताया। कई विपक्ष में वाम दलों में आई मजबूती की भी कईयों ने जानकारी दी। इतना ही नहीं, कई उम्मीदवारों ने लोजपा को भी जिम्मेदार ठहराया है। सियासी गहमागहमी के बीच बिहार पहुंचे झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बिहार के खगड़िया जिले पहुंचे, जहां पूर्व मुख्यमंत्री सतीश प्रसाद सिंह के श्राद्ध कर्म में वो भाग लेने आए थे। हेमंत सोरेन ने उनके आवास खगड़िया के सतीश नगर पहुंचकर उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण कर भावभीनी श्रद्धांजलि भी अर्पित की। वहीं मौके पर उन्होंने अपना बयान जारी करते हुए कहा कि सतीश प्रसाद सिंह के साथ हमारा पारिवारिक संबंध है, उनका जाना हमारे परिवार के लिए एक अपूर्णीय क्षति है, जिससे मेरा पूरा परिवार मर्माहत है। उन्होंने उनका स्नेह हम सभी को हर वक्त देखने को मिलता रहता था, इस बात की भी जानकारी दी। आपको बता दें, सतीश प्रसाद सिंह ने पिछले दिनों ही दुनिया को अलविदा कह दिया था। वहीं उन्होंने केंद्र की मोदी सरकार पर भी निशाना साधा, जिसके तहत उन्होंने कहा कि बिहार में अभी भी भाजपा अकेले सरकार बनाने में सक्षम नहीं है। भाजपा को अधिक सीटें आने के बाद ही वो पीछे पीछे चल रही है। भाजपा ने राजद पर साधा निशाना। बिहार विधानसभा चुनाव के परिणाम आने के बावजूद बिहार में आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू है। इसी क्रम में प्रदेश भाजपा अध्यक्ष सांसद डॉक्टर संजय जायसवाल ने अपना बयान जारी करते हुए कहा कि बिहार चुनाव परिणाम ने एक बार फिर से यह साबित कर दिया है कि जात पात की राजनीति के दिन अब लद चुके हैं। वहीं इस चुनाव में लगभग सभी दलों का एजेंडा विकास के इर्द गिर्द घूमता दिखाई दे रहा है। उन्होंने कहा कि वास्तव में हमारी सबसे बड़ी जीत यही है कि अफवाह, झूठ और फरेब की राजनीति करने वालों ने कम कोशिश नहीं की, लेकिन बिहार की जनता डटी रही, किसी तरह के प्रपंच में नहीं पड़ी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री Nitish kumar में फिर से विश्वास जताया है। जो लोग कभी विकास का एजेंडा मानने से खुलेआम इनकार करते हुए कहते थे कि विकास से कहीं वोट मिलता है क्या, उन्हें भी इस चुनाव में विकास की बात करने पर मजबूर होना पड़ा। राजद ने शुरू की हार की समीक्षा। बिहार विधानसभा चुनाव परिणाम में राजद मात्र 12 सीटों से सरकार बनाने में असफल रही। वहीं अब राजद ने हार की समीक्षा करनी शुरू कर दी है। बीते दिन नेता प्रतिपक्ष Tejashwi yadav ने हार चुके उम्मीदवारों के साथ बैठक की। पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के सरकारी आवास दस सर्कुलर रोड में हुई इस बैठक में प्रदेश राजद अध्यक्ष जगदानंद सिंह भी मौजूद थे। इस चुनाव में पार्टी कुल मिलाकर एक सौ चौवालीस सीटों पर चुनावी मैदान में उतरी थी। पार्टी को पचहत्तर सीटों पर जीत मिली, जबकि उनहत्तर सीटों पर हार का सामना करना पड़ा।
इन सीटों पर पार्टी को किन कारणों से हार का सामना करना पड़ा, इसको लेकर राजद ने समीक्षा की है। खासकर वैसी सीट है जहां मामूली अंतर से पार्टी को हार का सामना करना पड़ा है। उन सीटों पर Tejashwi yadav ने खास ध्यान दिया है कि आखिर किन परिस्थितियों में पार्टी को कम वोटों से हारना पड़ा, इस पर विचार विमर्श किया जा रहा है। राजद के वरिष्ठ नेता पूर्व मंत्री शिवानंद तिवारी ने कहा कि इस चुनाव को कई बातों के लिए इतिहास में दर्ज किया जाएगा। सबसे पहले यह कि Tejashwi yadav का अप्रत्याशित रूप से एक मजबूत नेता के रूप में उभर कर सामने आना। तीन महीने पहले तक लोग यह मानकर चल रहे थे कि Tejashwi yadav Nitish kumar के नेतृत्व वाले गठबंधन के मुकाबले में खड़े नहीं हो पाएंगे, लेकिन जिस प्रकार तेजस्वी ने चुनाव का अभियान चलाया है उससे उनकी एक नई छवि उभर कर सामने आई है। तारिक अनवर ने सरकार बनाने के लिए NDA को ओवैसी की आरती उतारने की कही बात। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता तारिक अनवर ने शुक्रवार को NDA और ओवैसी को लेकर अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि NDA को ओवैसी की आरती उतारनी चाहिए, जिनकी वजह से एक बार फिर से बिहार में उनकी सरकार बनने जा रही है। तारिक अनवर ने ट्वीट करते हुए कहा कि हिंदू कट्टरपंथी हो या मुस्लिम कट्टरपंथी, कांग्रेस की लड़ाई हमेशा दोनों से ही जारी रहेगी, क्योंकि यह दोनों एक दूसरे के पूरक है। उन्होंने आगे यह भी कहा कि NDA को ओवैसी की आरती उतारनी चाहिए, जिनकी वजह से एक बार फिर से बिहार में उनकी सरकार बनने जा रही है। कांग्रेस नेता ने आगे यह भी कहा कि कटिहार संसदीय क्षेत्र के परिणाम काफी हद तक संतोषजनक देखने को मिले। चुनावी परिणाम को लेकर तारिक अनवर ने कहा कि दुर्भाग्य से तीन विधानसभा क्षेत्रों में हमारे उम्मीदवार मामूली मतों से पीछे रह गए। एआईएमआईएम की जमानतें सभी विधानसभा क्षेत्रों में जब्त हुई है। राहुल द्रविड़ ने बताया मुंबई की सफलता का राज। भारतीय टीम के पूर्व कप्तान राहुल द्रविड़ ने मुंबई की सफलता के पीछे का राज बताया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि आईपीएल में मुंबई इंडियंस की लगातार सफलता का राज अच्छे खिलाड़ियों का मजबूत कोर ग्रुप है, जिसे उसने रिटेन किया हुआ है। युवा और प्रतिभाशाली खिलाड़ियों के साथ अच्छा मिश्रण बनाया गया है। मुंबई में बीते मंगलवार को दिल्ली कैपिटल्स को मात देकर पांचवी बार आईपीएल तेरह का खिताब अपने नाम दर्ज किया था। वहीं इतिहास का सबसे सफल टीम है, जिसमें कुल पांच बार यह खिताब जीता है। राहुल द्रविड़ ने एक किताब के वर्चुअल लॉन्च पर उक्त बातें कही है। उन्होंने आगे कहा कि मुंबई ने बीते चार पांच साल में जो किया है वो ये कि उसके शानदार खिलाड़ियों के कोर ग्रुप को रिटेन किया है और उनको युवा प्रतिभाशाली खिलाड़ियों के साथ उसका एक मिश्रण बनाया गया है। उन्होंने आगे कहा कि युवा अवस्था में ही जसप्रीत बुमराह और हार्दिक पांड्या को अपने साथ जोड़ा गया है, जिसके कारण खिलाड़ियों का कोर ग्रुप मजबूत हुआ है और उनका संतुलन बना है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Diwali के मौके पर पटाखों पर प्रतिबंध लगाने का फैसला सही है या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।